हे गाइस, क्या हाल चाल? एकदम बढ़िया, मस्त। तो एक बार फिर से आईटीआई कैंपस प्लेसमेंट से रिलेटेड अपडेट में लेकर आ गया हूं आप सभी आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए। आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा। और गाइस, यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड सभी जॉब अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंचती रहे। तो गाइज, आज की इस वीडियो में जिस जॉब अपडेट की हम चर्चा करेंगे उसमें सैलरी जो है वो बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये तक आपको मिल सकती है, राइट। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। गाइज, स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे हो कैंपस सिलेक्शन कहाँ पे होगा, बिरसा विकास आईटीआई कॉलेज के अंदर जो है इस कैंपस प्लेसमेंट का आयोजन होगा, ठीक है। आईटीआई पास के लिए, आईटीआई पास छात्रों के लिए रोजगार के लिए सुनहरा अवसर यहाँ पे है। कैंपस सिलेक्शन का पता व दिनांक, तो गाइस कैंपस प्लेक्स जो प्लेसमेंट होगा उसका पता है बिरसा विकास आईटीआई, ठीक है, बाईपास रोड चास आईसीआईसीआई बैंक के सामने। दिनांक 21 जुलाई 2023 को, समय है प्रातः 9 बजे से। तो 21 जुलाई 2023 को प्रातः 9 बजे पहुंच जाइएगा इस बिरसा विकास आईटीआई कॉलेज के अंदर इस कैंपस प्लेसमेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए। गाइस, कंपनी जो है वो है TXD technology private limited, ठीक है, काफ़ी बढ़िया कंपनी है। अच्छा सा अच्छा जो है सैलरी पैकेज ये आईटीआई स्टूडेंट्स को दे रही है, राइट। वर्क लोकेशन आप लोगों का जो है बावल रेवाड़ी हरियाणा, ठीक है, बावल रेवाड़ी हरियाणा जो है वो आप लोगों का वर्क लोकेशन मतलब जॉब लोकेशन आपका रहेगा, ठीक है। योग्यता की गाइस बात कर लेते हैं, तो योग्यता के लिए जो एलिजिबल आईटीआई ट्रेड्स है वो है fitter, electrician, welder, mechanic diesel, ठीक है। आईटीआई पास आउट होना कंपलसरी है मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज के साथ। 18 से 35 साल तक के युवा इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पास आउट और अपीयरिंग ईयर वाले भी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओनली मेल कैंडिडेट्स इसमें भाग ले सकते हैं, मतलब बॉयज़ जो है यहाँ पे पार्टिसिपेट कर पाएंगे, ठीक है। सैलरी देखिएगा, इस सैलरी जो है बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए जो है यहाँ पे उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये और जो एक्सपीरियंस होल्डर्स हैं उनके लिए बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी रहेगी। आवर टाइम भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे दिया जाएगा गाइस, पचानवे रुपये पर घंटे के हिसाब से, नाइन्टी फाइव रुपीज़ पर आवर के हिसाब से आप लोगों को जो है आवर टाइम यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। एक समय, एक टाइम का जो है आप लोगों को खाना मिलेगा और ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी भी आप लोगों को यहाँ पे मिलेगी, राइट। तो इस तरीके से काफ़ी बढ़िया कैंपस प्लेसमेंट है गाइस। इसी कैंपस प्लेसमेंट से रिलेटेड और ज़्यादा जानकारी यदि आप लोगों को प्राप्त करना है तो यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर्स गिवन है, इन मोबाइल नंबर्स पे आप लोग कॉल या मैसेज करके और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हो। गाइस, कॉल करने के लिए जो है आप लोग दिन में ही कॉल करें, आ, सुबह दस बजे से जो है शाम को चार बजे के बीच में आप लोग कॉल करें।
लेट नाइट में कॉल ना करें, राइट। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। काफ़ी बढ़िया कैंपस प्लेसमेंट है, जो भी एलिजिबल योग्य इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स है वो इस कैंपस प्लेसमेंट में ज़रूर पार्टिसिपेट करें। इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस रेगुलर प्राप्त करने के लिए आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलेंगे गाइस नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।